Hello everyone, welcome to this channel. तो यहाँ पे आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ force and pressure due to radiation. तो यहाँ पे हेडिंग लिखेंगे फटाफट से कि फोर्स और प्रेशर किसकी वजह से, रेडिएशन की वजह से, pressure due to radiation, due to radiation. तो यहाँ सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सबसे एक बेसिक, सबसे बेसिक जो है हमारे पास case number one, case number one हमारे पास है। केस नंबर वन कि मान लीजिए कि हमारे पास एक सरफेस है and that surface is super absorbent, super absorbent है, ये रेडिएशन को जो है ये सोख लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। ये जो हमारे पास सरफेस है ये सुपर एब्जॉर्बेंट है, सुपर एब्जॉर्बेंट है, सुपर एब्जॉर्बेंट है, यानी कि जो है कोएफिशिएंट ऑफ एब्जॉर्प्शन जो है उसे कह सकते हैं वन के बराबर है। यहाँ पे इसे ऐसे भी लिखा जा सकता है कि हंड्रेड परसेंट या कह सकते हैं आइडियली सुपर, ठीक है, समझ गए यार, समझ गए ना क्या मतलब है, ठीक है। तो एक, एक टर्म और है जिसे कहते हैं coefficient of absorption, coefficient of absorption, absorption वो किसके बराबर दिया हुआ है, वन के बराबर दिया हुआ है, ठीक है। और इस सरफेस पर पैरेलल, पैरेलल किसके, नॉर्मल के पैरेलल या कह सकते हैं परपेंडिकुलर टू the surface, एक बीम इस पर आकर गिरता है, एक बीम इस पर आकर गिरता है। तो यहां पर एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। सबसे पहला अनाउंसमेंट इसमें यह है कि जनवरी सेकंड को दो पीएम पर तीन घंटे का एक टेस्ट होने वाला है और उस टेस्ट को यदि आप क्लियर करते हो तो आपको एक्सक्लूसिव स्टडी ग्रुप में ज्वाइन करने का मौका मिलेगा। और स्टडी ग्रुप में क्या होगा कि आपको मेंटरशिप मिलने वाली है टॉप एजुकेटर्स की, और भी ढेर सारे बेनिफिट्स जो हैं आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। उसके बाद दूसरा अनाउंसमेंट है वो ये है कि jee main 2022 के लिए और jee advanced 2022 के लिए जो रैंक ओरिएंटेड बैच जो है स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ दिसंबर को, ये जो है इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। और दूसरा बैच जो है क्लास इलेवेंथ का, जिसमें रिवीजन भी होगा, क्लास ट्वेल्थ की प्रिपरेशन भी होगी, वो ट्वेंटी नाइन्थ दिसंबर से स्टार्ट हो रहा है। कोटा के जो टॉप एजुकेटर्स हैं यहाँ पे पढ़ाने वाले हैं। उसके बाद बात करें कि एक all India mock test series start हो रही है jee 2022 के लिए और दो जनवरी से हर संडे जो है दो से पाँच आपका एक एग्जाम होगा और इस एग्जाम में जो है बहुत ही फियर्स कंपटीशन होने वाला है। तो आप ज़रूर जो है इस एग्जाम, इस टेस्ट सीरीज को दीजिए और आप इंट्रोस्पेक्ट कर सकते हैं कि आप कितने पानी में हैं, आपको क्या प्रिपरेशन की ज़रूरत है, ठीक है। क्या क्या फीचर्स हैं देखिए इसमें कि जो है JEE Main प्रिपरेशन के लिए, JEE Main लेवल के जो है यहाँ पे टेस्ट होने वाले हैं और उनमें जो क्वेश्चंस होंगे वो क्वेश्चंस जो है टॉप एजुकेटर्स के द्वारा क्यूरेटेड हैं और उनके सॉल्यूशंस भी आपको मिलने वाले हैं। और उसके बाद आपको टेस्ट रिपोर्ट दी जाएगी और टेस्ट रिपोर्ट से क्या होगा कि आपको जिन जिन कॉन्सेप्ट्स में दिक्कत है, क्या क्या दिक्कत है, वो खुद हम आपको यहाँ पे बताएंगे कि क्या क्या आपको दिक्कत है, क्या क्या आपको पढ़ने की जरूरत है। तो टेस्ट रिपोर्ट भी यहाँ पे आपको मिलने वाली है और टेस्ट सीरीज को जो है ज्वाइन करना है आपको इस कोड के साथ, NKC sir live जो है कोड आप यहाँ पे इस्तेमाल कीजिए और इस टेस्ट सीरीज को जो है ज्वाइन कीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप unacademy की वेबसाइट, unacademy की ऐप पे जो है डाउट्स पूछ सकते हैं। आपको जो है तीन डाउट्स जो है एक बार में आप पूछ सकते हैं, ठीक है। ये तीन डाउट जो है एक बार में पूछ सकते हैं और आप जिस लैंग्वेज में चाहें उस लैंग्वेज में जो है आपको सोल्यूशन यहाँ पर मिलने वाला है। और कर, क्या करना है आपको, unacademy की वेबसाइट है और unacademy की जो ऐप है उस पर आप अपना जो डाउट है वो अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक बीम जो है वो इस पर आकर इंसिडेंट होता है, बीम, ठीक। ये हमारे पास एक लाइट बीम है, लाइट बीम है, लाइट बीम है, लाइट बीम है, ठीक। और इस लाइट बीम का जो एरिया है वो किसके बराबर है बेटा, एरिया ए के बराबर है। एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन जो है वो ए के बराबर आपको दिया हुआ है, ठीक है। इसका जो इंटेंसिटी है बेटा, इसका जो इंटेंसिटी है वो आई के बराबर है। Intensity, intensity is equal to I, intensity is equal to I. बात समझ में आई? ये आपको डेटा यहां पर दिया हुआ है और ये जो सारी चीजें हैं ये वैक्यूम में हो रही हैं, एयर में हो रही हैं। इसका मतलब यहां पे लाइट का जो स्पीड है, रेडिएशन के ट्रेवल करने का जो स्पीड है वो सी के बराबर है। स्पीड ऑफ लाइट जो है यहाँ पे सी के बराबर है। Speed of light, speed of light is equal to C, is equal to C, ठीक है। यदि इसको दूसरे मीडियम में करेंगे तो लाइट का जो स्पीड है वो चेंज हो जाएगा, जो है वो चेंज हो जाएगा, वो चेंज हो जाएगा, सी बाय म्यू के बराबर उसे हम लिख सकते हैं। लेकिन यहां पे हम बात कर रहे हैं स्पीड जो है लाइट की सी के बराबर ली गई है। अब क्योंकि ये एक सुपर एब्जॉर्बेंट सरफेस है तो जितने भी रेडिएशन आएगी वो रेडिएशन को ये सोख लेने वाला है, एब्जॉर्ब कर लेने देने वाला है। इसका मतलब है कि जो फोटॉन्स इस लाइट रेडिएशन में मौजूद हैं, देखिए ये जो लाइट का बीम है इसका मतलब ये फोटॉन से मिलकर बना है और बहुत सारे फोटॉन्स जो हैं वो इस सरफेस पर आकर गिर रहे हैं और एब्जॉर्ब हो जा रहे हैं, यानी कि वापस नहीं जा रहे हैं, वापस नहीं जा रहे हैं।
तो यहाँ पे मैं निकालना चाहता हूं कि ये जो बीम है इस सरफेस पर जितना बीम का एरिया है उतने ही सरफेस को ये घेर रहा होगा और उतने ही सरफेस पर ये फोर्स लगा रहा होगा, एक तरीके से प्रेस कर रहा होगा, ये प्रेस जो है कर रहा होगा। आपने बहुत सारे जो है कार्टून्स देखे होंगे या बहुत सारे आपने कैरेक्टर देखे होंगे जो अपने हाथ में से या अपने लाइट सेबर में से या किसी ना किसी चीज से एक लेजर जो है फेंकते हैं और उस लेजर से सामने वाला जो दुश्मन है वो मर जाता है, उसके ऊपर एक पुश टाइप का फोर्स लगता है, यहां से लेजर मारते हैं और जो है सामने जो है वो सामने वाला जो है उड़ जाता है या उसके अंदर से वो आर पार निकल जाता है। तो ऐसे बहुत सारी चीजें आपने देखी होंगी। तो बिल्कुल वैसा ही यहाँ पर है। फील तो सब सबको आ ही रहा होगा कि एक रेडिएशन रेडिएशन जो है यदि इसको ऊपर से सरफेस पर मारा जाता है तो क्या होगा कि इस, इस ये जो आपके पास सरफेस है ये नीचे की तरफ प्रेस हो प्रेस हो रहा होगा। इसके ऊपर यदि फोर्स की यदि बात करें तो फोर्स इसके ऊपर नीचे की तरफ लग रहा होगा एफ के बराबर, लेट्स से एफ के बराबर फोर्स लग रहा होगा और इस फोर्स को एरिया से डिवाइड कर देंगे तो हमें मिल जाएगा Radiation Pressure, उसे ही Radiation Pressure कहा जाता है। अब इसकी कैलकुलेशन हम करने वाले हैं फोर्स की और प्रेशर की in terms of I, area और सी के टर्म्स में हम यहाँ पे फॉर्मूला निकालने जा रहे हैं। ठीक बात। अब देखिए क्या करेंगे, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, काफी आसान है, काफी इंपॉर्टेंट है। मैं यहां पे बात कर रहा हूं at t is equal to t, at t is equal to t। मान लीजिए फोटोन जो है वो फोटोन इस सरफेस पर आ रहे हैं इस तरीके से, फोटोन जो है इस सरफेस पर आकर गिर रहे हैं और t is equal to t plus d t पर क्या होता है बेटा, t is equal to t plus d t पर क्या होता है, ये जो फोटोन है ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं, ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं, यानी कि अब यहां पर कोई भी फोटोन नहीं है। ये फोटोन जो है ये dt टाइम में ये क्या हुए, फुस हो गए, dt टाइम में क्या हो गए, फुस हो गए। ये यहां पर मैं थोड़ा ओवर सिंप्लीफाई करके आपको समझा रहा हूं, ठीक है। तो एक बहुत ही छोटा टाइम है, बहुत छोटे टाइम में मैंने मान लिया कि इतने जो फोटॉन्स हैं ये आकर यहां पे फुस हो चुके हैं, यानी इनका जो मोमेंटम है वो जीरो के बराबर हो चुका है। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं कि चेंज इन लीनियर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड की यदि बात करें, ये क्या है बेटा, change in linear momentum, change in linear momentum, linear momentum, ये क्या होता है आपके बेटा, final momentum minus initial linear momentum का मॉड। फाइनल लीनियर मोमेंटम जो है जीरो के बराबर है और इनिशियल लीनियर मोमेंटम जो है मैंने मान लिया पी के बराबर है, तो यहां से आपको रिजल्ट मिल जाता है यहां से पी के बराबर, यानी कि जो इसका इनिशियल लीनियर मोमेंटम है वही उसके बराबर ही चेंज इसमें आया है। सही बात भी है, पहले लीनियर मोमेंटम का मैग्नीट्यूड पी था, अब जीरो है, चेंज कितना आया, पी के बराबर आया। अब बारी आती है पी को कैसे निकालें, पी को कैसे निकालें।
ये जो फोटॉन्स आ रहे हैं, इन फोटॉन की एनर्जी इनके पास कितनी है, मैं कह सकता हूं कि intensity, intensity, intensity into area, ये जो बीम का एरिया है मैंने एरिया से मल्टीप्लाई कर दिया तो कर, इंटेंसिटी इंटू एरिया क्या आ गया आपके पास, पावर आ चुका है। बिकॉज इंटेंसिटी का मतलब आपको पता होना चाहिए, इंटेंसिटी का मतलब होता है कि energy per unit time per unit area. ये होता है फॉर्मूला, आपने पढ़ा होगा कि इंटेंसिटी टाइम टी और जो है एरिया आपके पास है। तो energy per unit time per unit area को इंटेंसिटी कहा जाता है। इंटेंसिटी में यदि मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा एरिया तो मुझे मिलेगा ई अपॉन टी, यानी कि पावर मुझे मिलने वाली है। यहाँ पे टाइम इंटरवल से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो dt, ये मुझे मिल चुका है एनर्जी। इतना एनर्जी फोटॉन्स के पास है और एनर्जी को यदि सी से डिवाइड कर देते हैं तो हमें लीनियर मोमेंटम मिल जाता है। हम जानते हैं कि ये होता है P is equals to H by lambda, और इसका मतलब क्या हुआ कि एच सी, सी उससे मल्टीप्लाई कर दिया, सी से डिवाइड कर दिया, तो एच सी बाय लैम्डा क्या हो गया आपके पास, energy of photon divided by कितना हो गया आपके पास C. So energy of photon divided by C होता है आपके पास लीनियर मोमेंटम। तो इसका मतलब ये एनर्जी है सारे फोटॉन्स की और इसको हमने डिवाइड कर दिया सी से, तो मुझे क्या मिल जाएगा आपके पास, यहाँ पे मुझे लीनियर मोमेंटम मिल जाने वाला है, which is also equal to mod of change in linear momentum. ये बात बोलो समझ में आई कि नहीं आई? ऊपर यहाँ पे लिखा है एनर्जी, एनर्जी इन सारे फोटॉन की एनर्जी, इन सारे फोटॉन की एनर्जी यहाँ पे मैंने निकाली है और डिवाइड कर दिया है सी से, तो मुझे लीनियर मोमेंटम मिल चुका है, which is also equal to change in linear momentum in this particular case. अब delta P by delta T कर दूंगा तो क्या मिल जाएगा बेटा, डेल्टा पी या डीपी कह सकते हैं इसे, डीपी भी कह सकते हैं, बिकॉज बहुत छोटे से टाइम इंटरवल की बात कर रहे हैं, बहुत छोटे से टाइम इंटरवल की बात कर रहे हैं, तो इसे डीपी बाई डीटी, यदि डीटी से डिवाइड कर दूं तो यहाँ पे मुझे मिल जाएगा I A D T divided by C, D T से डिवाइड किया इस तरीके से, dt से dt चला गया, आपको मिल जाता है यहाँ से I A divided by C, I A divided by C. ये डीपी बाई dt जो है ये क्या कहलाता है, फोर्स कहलाता है। ये क्या कहलाता है, फोर्स कहलाता है। यानी कि ये हमें वैल्यू मिल चुकी है कि ये फोर्स एक्सर्टेड बाय रेडिएशन है। ये रेडिएशन ने इतना फोर्स लगाया है आई ए बाई सी के बराबर, यदि ये सरफेस सुपर एब्जॉर्बेंट है और बीम का एरिया ए है। अब यहां पे मैं प्रेशर भी बता सकता हूं, प्रेशर जिसे Radiation Pressure भी कहा जाता है। अब देखिए प्रेशर का फॉर्मूला होता है कि परपेंडिकुलर फोर्स अपॉन एरिया, यानी कि सरफेस के परपेंडिकुलर फोर्स कितना लग रहा है एफ के बराबर, डिवाइडेड बाय एरिया कितना है, जितना बीम का एरिया है उतना ही सरफेस का एरिया है। तो यहां पे मैं लिख सकता हूं फोर्स अपॉन एरिया सिंपली, तो यहां से आपको मिल जाएगा एफ परपेंडिकुलर अपॉन एरिया होता है फोर्स का, प्रेशर का actual formula, F perpendicular F के बराबर ही है, एरिया जो है ए के बराबर ही है, तो यहां से आपको मिल जाएगा आई डिवाइडेड बाय सी। तो यहां से Radiation Pressure हमें मिल जाता है और रेडिएशन फोर्स भी मिल जाता है आई ए अपॉन सी। ठीक है, तो यहां से हमें एक चीज याद रखनी है कि यदि सरफेस सुपर एब्जॉर्बेंट है तो प्रेशर जो वहां पे डेवलप होगा that will be equal to I by C, I by C के बराबर वहां पे प्रेशर डेवलप हो रहा होगा। और फोर्स कितना लगेगा वहां पे, फोर्स लगेगा I A divided by C, I A divided by C.
I A divided by C के बराबर फोर्स लग रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे समझ गए होंगे, बिकॉज यहाँ पे ए है, ए हमने स्टार्ट किया था बीम के एरिया से, बीम के एरिया से हमने स्टार्ट किया था, और जितना एरिया बीम का है उतने ही एरिया पर फोर्स लग रहा होगा, बिकॉज हम नॉर्मल जो है, नॉर्मल के अलोंग जो है उसको इंसिडेंट कर रहे हैं। तो ये एरिया ऑफ बीम और एरिया जिस सरफेस पर फोर्स लग रहा है वो दोनों बराबर हैं। तो formula F is equal to I A by C लिख सकते हैं, और यहाँ पे प्रेशर को आई बाई सी के बराबर लिखा जा सकता है। तो ये तो बात हुई जब 100% एब्जॉर्बेंट है। अब यदि मान लीजिए कि आपका सरफेस जो है वो 100% रिफ्लेक्टिव है तो क्या करेंगे? तो यहाँ पे केस नंबर 2 मैं लिख देता हूं, case number two, case number two, if surface, if surface is super reflective, is super reflective, of course यहां पे हम बात कर रहे हैं नॉर्मल इंसिडेंस की बात कर रहे हैं, नॉर्मल इंसिडेंस की यहां पे बात की जा रही है। पहले मैं स्टार्टिंग के जो तीन केसेस हैं उनको मैं नॉर्मल इंसिडेंस वाले बताऊंगा, और लास्ट वाला जो केस होगा केस नंबर 4, उसमें आपको बताऊंगा कि यदि आ, किसी ऑब्लिक तरीके से इंसिडेंट होती है रेडिएशन तो कितना प्रेशर वहां पे डेवलप होता है। तो पहला वाला केस हमने देखा था जिसमें surface is super absorbent, surface is super absorbent, super absorbent, और यहाँ पे भी नॉर्मल इंसिडेंस की बात हमने की है, नॉर्मल इंसिडेंस, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास सुपर रिफ्लेक्टिव हमारे पास सरफेस है, और यहाँ पर भी नॉर्मल इंसिडेंस की बात कर रहे हैं। और यहाँ पे हम ये भी लिख सकते हैं कि कोएफिशिएंट, कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन और रिफ्लेक्शन लिख दिया मैंने, reflection is equals to 1, coefficient of reflection जो है 1 के बराबर दिया हुआ है। तो ये हमारे पास सरफेस है, यहां से एक ए एरिया का बीम यहां पर आकर इंसिडेंट होता है, यहाँ एरिया ए का जो है बीम आपके पास यहाँ इंसिडेंट होता है जिसका इंटेंसिटी आई के बराबर है। तो इस वाले केस में और इस वाले केस में अंतर कितना होने वाला है? अंतर यहाँ पे सिर्फ इतना होने वाला है कि यहाँ पे फोटोन जब इंसिडेंट हुए थे तो रिफ्लेक्शन नहीं हुआ था, पूरे के पूरे एब्जॉर्ब हो गए थे, तो इसलिए फाइनल लीनियर मोमेंटम को मैंने जीरो लिखा था। लेकिन यहाँ पर क्योंकि सुपर रिफ्लेक्टिव सरफेस हमारे पास है तो फोटोन जो है रिफ्लेक्ट होके उसी सेम मैग्नीट्यूड की एनर्जी लेकर वापस जा रहे होंगे। तो यहाँ पे मैं बना देता हूँ डायग्राम छोटा सा। यदि मैं बात करूँ dt टाइम इंटरवल की, dt टाइम इंटरवल की यदि बात करूँ तो इस पर्टिकुलर एरिया से फोटोन आ रहे होंगे, और आफ्टर रिफ्लेक्शन क्या होगा, आफ्टर रिफ्लेक्शन जो है फोटोन ऐसे वापस जा रहे होंगे और इनकी जो एनर्जी है उसे मैं लिख सकता हूं I into A into D T, और यहां पे होगी आई ए डी टी। ये एनर्जी, एनर्जी को डिवाइड कर देंगे सी से तो हमें लीनियर मोमेंटम मिल जाएगा। तो पहले लीनियर मोमेंटम नीचे की तरफ था, अब लीनियर मोमेंटम ऊपर की तरफ है, तो यहां से डेल्टा पी लिखा जा सकता है, मैग्नीट्यूड डेल्टा पी लिखें या इसे डी पी लिख दें, इसे एक ही बात है, है ना। आपके पास I A D T divided by C और माइनस में आपको मिल जाएगा minus of I A D T divided by C. तो यहां से आपको मिल जाएगा two times I A D T divided by C, ये आपको मिल जाता है डी पी की वैल्यू, और डी टी से यहाँ इसको डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा फोर्स। यहाँ से डी टी से डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे फोर्स, डी टी से डी टी चला गया और आपको यहाँ से फोर्स मिल जाता है two times I A divided by C. और यदि यहाँ पे Radiation Pressure निकालना चाहें, Radiation Pressure निकालना चाहें, Radiation Pressure निकालना चाहें तो आप इसे डिवाइड कर दीजिए एरिया से, तो आपको यहाँ से रिजल्ट मिल जाएगा radiation pressure P is equal to two times I divided by C, two times I divided by C answer आपको मिल जाता है। तो हमने दो केसेस अभी तक यहाँ पर पढ़ लिए हैं। पहले केसेस में, पहले केस में जो सरफेस था वो सुपर एब्जॉर्बेंट था, दूसरे वाले केस में जो सरफेस था वो सुपर रिफ्लेक्टिव था, और दोनों ही केसेस में नॉर्मल इंसिडेंट हुआ है। तो हम इस केस में Radiation Pressure और जो फोर्स ड्यू टू रेडिएशन है वो बता सकते हैं। अब हम यहाँ पर तीसरा केस ले रहे हैं और उस तीसरे केस में हम देखेंगे कि यदि सरफेस पार्शियली रिफ्लेक्टिव है, यानी कि not the surface is not reflecting all the radiation which is incidenting on it, तो उस केस में क्या होगा। तो यहाँ पे केस नंबर थ्री लिखते हैं। तो केस नंबर थ्री की यहाँ पे बात कर रहे हैं। केस नंबर थ्री में हमें दिया हुआ है कि एक ऐसा सरफेस है जो सरफेस पार्शियली जो है वो रिफ्लेक्टिव है, यानी कि हंड्रेड परसेंट रिफ्लेक्शन वो नहीं देता है, बल्कि कुछ फ्रैक्शन जो है वो रिफ्लेक्ट कर देता है, बाकी जो पार्ट है वो एब्जॉर्ब कर देता है। Surface is partially reflecting, surface is partially partially reflective, reflective. और यहां पर भी हम बात कर रहे हैं नॉर्मल इंसिडेंस की, नॉर्मल इंसिडेंस की यहां पे बात कर रहे हैं। अब कितना रिफ्लेक्टिव है इस बात को बताने के लिए एक नंबर यहां पे डिफाइन किया जाता है जिसे कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन कहा जाता है। कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन, जिसे कभी रो की टर्म्स में भी बता देते हैं, कभी सिग्मा की टर्म्स में भी बता देते हैं। तो यहाँ पे है रो और इसकी वैल्यू जो है किसके बराबर है, वन के बराबर है, वन के बराबर, सॉरी इसकी वैल्यू जो है रो के बराबर है, इसकी वैल्यू रो के बराबर है, आ, इसकी वैल्यू रो के बराबर है, ठीक है, इज इक्वल टू रो, ठीक है। तो इससे पहले जो हमारे पास परफेक्टली रिफ्लेक्टिव सरफेस था, यहाँ पे रो की जो वैल्यू है वन के बराबर है और एक कंप्लीटली एब्जॉर्बिंग सरफेस जो है यहाँ पे रो की वैल्यू जो है जीरो के बराबर है, ठीक है। ये रिफ्लेक्शन का कोएफिशिएंट है। और यहाँ पर भी हम बात कर रहे हैं नॉर्मल इंसिडेंस की, यहाँ पे बात की जा रही है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारी चीजें एज इट इज रहने वाली हैं, बट यहाँ पे जब फोटोन इंसिडेंट होंगे, फोटोन जब यहाँ पर इंसिडेंट होंगे तो उनका जो लीनियर मोमेंटम है बेटा, इनका जो लीनियर मोमेंटम है वो लिखा जाएगा I intensity into area of beam into यहाँ पे लिखा जाएगा dt और यहाँ पे आ जाएगा आपके पास C, I A D T divided by C. और जब यहाँ से फोटॉन्स रिफ्लेक्ट होंगे, जब फोटॉन्स यहाँ से रिफ्लेक्ट होंगे तो कुछ पोर्शन ही, कुछ फ्रैक्शन ही वहां पे रिफ्लेक्ट हो पाएगा। और जब फोटॉन यहां से रिफ्लेक्ट हो रहे होंगे इस तरीके से, तो उनका जो लीनियर मोमेंटम है उसे लिखा जा सकता है इस लीनियर मोमेंटम का rho times, because number of photons जो हैं वो कम हो चुके हैं, रो टाइम्स रह चुके हैं, rho into I A D T divided by C, divided by C. ये जो है डायरेक्शन को निगेटिव मान लेता हूं, इस वाली डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लेता हूं, तो ये वाला लीनियर मोमेंटम निगेटिव होने वाला है, ये वाला लीनियर मोमेंटम पॉजिटिव होने वाला है। तो यहाँ पे चेंज इन लीनियर मोमेंटम की यदि बात करें, डेल्टा पी की बात करें, मॉड की, या ऐसे कह सकते हैं डीपी कह सकते हैं, तो आपको यहाँ से मिलेगा this value minus this value, तो आपको मिल जाता है। अब मॉड की यदि बात करें तो आपको मिल जाएगा यहाँ से रो प्लस वन और यहाँ जाएगा आपके पास I A D T divided by C, divided by C. और डी टी से यदि पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे, डी टी से पूरी इक्वेशन को डिवाइड कर देंगे तो आपको यहाँ से डी टी लगा, लगा दीजिए, डी टी से डी टी चला गया, आपको मिलता है यहाँ पे force due to radiation is equal to I A divided by C, I A divided by C into rho plus one, into rho plus one, ये आपको फोर्स मिल जाता है। और यदि आप यहाँ पे निकालना चाहते हैं Radiation Pressure, यहाँ पे यदि आप निकालना चाहते हैं Radiation Pressure, तो आपको आंसर मिल जाएगा radiation pressure is equal to, यहाँ पे एरिया से डिवाइड कर देंगे तो आपको मिल जाएगा I divided by C into rho plus one, into rho plus one. तो ये Radiation Pressure की वैल्यू भी आपको मिल जाती है, ठीक है। तो आप जो है आप क्या करेंगे, वो तो मैंने सिखाने के लिए आपको दोनों केसेस करवाए थे, आप ये वाला फॉर्मूला जो है याद कर लीजिए, ये वाला फॉर्मूला याद कर लीजिए। यदि सुपर एब्जॉर्बेंट है सरफेस तो रो की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए, और यदि परफेक्टली रिफ्लेक्टिव है तो यहाँ पे रो की वैल्यू वन पुट कर सकते हैं, आपका आंसर आपको मिल जाएगा। तो आपको सिर्फ एक फॉर्मूला याद करने की जरूरत है, बाकी जो दोनों केसेस थे के फॉर्मूले थे उनको याद करने की जरूरत नहीं है। अब इसके बाद हम पढ़ेंगे केस नंबर फोर अगले लेक्चर में।